Guys, welcome to my channel Vaibhav Talks. I am Vaibhav. आज के video में हम लोग देखेंगे Necessary Conditions for deadlock. जैसा कि मैंने आपको लास्ट video में पढ़ाया था deadlock होता क्या, उसके बारे में आपको एकदम ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया था। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि उस video को आप जरूर देखिए, मैं आपको आई बटन में प्रोवाइड कर दूंगा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि नेसेसरी कंडीशंस मतलब इसका मतलब क्या होता है, ये necessary conditions for deadlock. यहाँ पर देखिए, deadlock को होने के लिए, deadlock जो हमारा जो दिक्कत है उसको होने के लिए हमारे चार कंडीशन अगर ये फॉलो होंगे तभी हमारा deadlock यहाँ पर हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर उससे पहले हम लोग चलते हैं, थोड़ा deadlock के बारे में आपको समझाता हूँ, उसके बाद हम लोग वापस यहाँ पर रिटर्न होंगे। तो deadlock होता क्या है? Deadlock मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं, deadlock is a state in operating system and two or more process need same resource to complete their execution that is held by other process. मतलब एक रिसोर्स को ही हमारा दो प्रोसेस एक्सेस करने की कोशिश करेगा तब हमारा क्या होगा, deadlock होगा। जैसे कि मान लीजिए एक ब्रिज है, यहाँ पर एक P1 process cross कर रहा है, P2 जो हमारा है वो भी यहाँ पर क्रॉस कर रहा है। मतलब एक ब्रिज है और यहाँ पर एक कार ये है और एक कार ये है, दोनों इसको क्रॉस करना चाहते हैं। ये कार बोलेगा पहले तुम पीछे जाओ तब मैं इसको ब्रिज को क्रॉस कर पाऊंगा, ये बोलेगा नहीं पहले तुम जाओ तब मैं क्रॉस करूंगा। तो ये दोनों आपस में ही लड़ने लगेंगे, क्रॉस नहीं करेंगे और यहाँ पर क्या हो जाएगा, deadlock कंडीशन हो जाएगा और दोनों यहाँ पर क्रॉस नहीं कर पाएंगे। ये video आपको चाहिए तो आपको आई बटन में प्रोवाइड करूंगा, आप जरूर देखिएगा। ओके, एक और एग्जाम्पल से आपको deadlock समझाता हूँ। जैसे एक रिवर है, इसको यहाँ पर दो इंसान है, इन दोनों को ब्रिज से क्रॉस करना है। ओके, और यहाँ पर स्टेपिंग स्टोन है, ओके, कोई ब्रिज टाइप का नहीं है, एक बार में एक ही इंसान यहाँ पर आ सकता है, ऐसा टाइप का कंडीशन है। तो ये इंसान बोलेगा भाई पहले तुम पीछे जाओ मैं यहाँ पर से क्रॉस कर लेता हूँ, ये बोलेगा पहले तुम पीछे जाओ मैं यहाँ पर से क्रॉस कर लेता हूँ। तो यहाँ पर क्या हुआ, deadlock हुआ। ओके, यहाँ पर दोनों एक साथ नहीं कर सकते क्योंकि बहुत छोटे छोटे से यहाँ पर स्टोन्स है, मतलब एक बार में एक ही जा सकता है। तो यहाँ पर दोनों क्या करेंगे, लड़ाई करने लगेंगे, पहले तुम जाओ पहले तुम जाओ। अगर कौन जाएगा ये सीखना है तो ये video को जरूर देखिएगा, मैंने एकदम अच्छे से समझाया भी था। तो यहाँ पर देखिए, इसी को हम लोग बोलते हैं deadlock. जब एक रिसोर्स को एट अ टाइम दो प्रोसेस यूज करने के लिए फाइट करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं deadlock. ओके, अब हम लोग जल्दी से आते हैं हमारे नेसेसरी कंडीशन पे। तो यहाँ पर देखिए टोटल चार कंडीशंस होते हैं, अगर ये चार कंडीशन फॉलो होते हैं तो हमारा इसका मतलब हो जाएगा deadlock ऑकर हो रहा है। पहला होता है हमारा म्यूचुअल एक्सक्लूजन, और मैं डीप पे जाऊंगा, पहले आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। पहला होता है म्यूचुअल एक्सक्लूजन, सेकंड होता है हमारा होल्ड एंड वेट, थर्ड होता है हमारा नो प्रिम्पशन और फोर्थ हमारा होता है सर्कुलर वेट। अगर ये चार कंडीशन फॉलो होते हैं तो हमारा deadlock कंडीशन यहाँ पर ऑकर होगा। ओके, deadlock ऑकर होगा। पहला हम लोग आते हैं, सबसे पहला हमारा है म्यूचुअल एक्सक्लूजन। म्यूचुअल एक्सक्लूजन क्या होता है, आपने क्रिटिकल सेक्शन प्रॉब्लम के समय में यहाँ पर पढ़ा होगा कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन होता क्या है। म्यूचुअल एक्सक्लूजन का मतलब एक रिसोर्स को एट अ टाइम एक ही प्रोसेस यूज कर सकता है, दो एक ही। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं प्रिंटर का, आप प्रिंटर से एक बार में एक ही प्रिंट कॉपी निकाल सकते हैं, ना कि आप एक बार में दो तीन कॉपी निकाल देंगे। मतलब अलग अलग चीज़ का आप यहाँ पर नहीं निकाल सकते, एक बार में एक ही चीज़ निकलेगा, वो कंप्लीट होगा, प्रिंट निकल जाएगा, कॉपी आ जाएगी, फिर आप दूसरा प्रिंट निकालेंगे। यही होता है म्यूचुअल एक्सक्लूजन। अगर मान लीजिए ऐसा कोई सिस्टम बन गया, आपने ऐसा कर दिया कि दो कॉपी को एक बार में आप निकाल रहे हैं तो क्या होगा, आउटपुट आपका वहाँ पर गलत आएगा। ओके, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेस कंडीशन। वो आप पिछले यूनिट्स में ऑलरेडी पढ़े होंगे, अगर video चाहिए तो कमेंट करिए, मैं उस पर भी बना दूंगा। तो वो होता है रेस कंडीशन, अगर एक ही रिसोर्स को दो प्रोसेस यहाँ पर यूज करने लगते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए वो तो बात अलग हो गई, हम लोग अब इस पर आते हैं। म्यूचुअल एक्सक्लूजन को यहाँ पर फॉलो करना चाहिए हमारा जो भी प्रोसेस है, तभी हमारा deadlock ऑकर होगा। अगर म्यूचुअल एक्सक्लूजन को लोग फॉलो नहीं करते हैं तो नहीं होगा। आप सिंपल सी बात है, एक रिसोर्स है, अगर मान लीजिए दोनों प्रोसेस फाइट कर रहे हैं, अगर दोनों बोलेंगे चलो भाई हम लोग दोनों मिल के काम कर लेते हैं, तो हम लोग लड़ाई नहीं करते हैं, दोनों रिसोर्स एक ही रिसोर्स को हम दोनों आपस में बांट लेते हैं, 50-50 यूज़ कर लेते हैं, तो वहाँ पर क्या होगा, deadlock की ऑकर ही नहीं होगा, दोनों का काम हो गया, वो अपना यूज़ कर लिया, ये अपना यूज़ कर लेते हैं, यहाँ पर कोई भी म्यूचुअल मतलब कोई भी deadlock ऑकर नहीं हुआ। लेकिन कंडीशन के लिए क्या है, मतलब नेसेसरी कंडीशन क्या है deadlock ऑकर के लिए कि म्यूचुअल एक्सक्लूजन होना चाहिए। जैसा कि मैं एग्जाम्पल लूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्रिज, यहाँ एक कार है 1, इसको बोल सकते हैं P1 car, इसको बोल सकते हैं P2 car, मतलब प्रोसेस है, ओके। और ये हमारा रोड है रिसोर्स, एक बार में एक ही कार जा सकता है, जैसे मैंने आपको बताया। अगर इन दोनों आपस में बात करेंगे, बोलेंगे एकदम हम लोग साइड से एक तुम चले जाओ, एक साइड से हम चले जाते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, deadlock ऑकर नहीं हुआ, इन लोग के बीच में लड़ाई नहीं हुई, दोनों अपना अपना चले गए, दोनों ने रिसोर्स को यूज़ कर लिया, तो यहाँ पर deadlock की कंडीशन ऑकर ही नहीं हुई। तो यही होता है हमारा। लेकिन यहाँ पर देखिए आप बोलेंगे सही तो बात है, दोनों जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा ही होना चाहिए, deadlock को क्यों ऑकर करवाना है। तो यहाँ पर देखिए deadlock को अगर यहाँ पर ऑकर नहीं हुआ तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या होगी, अगर ये एक बंदा इधर से जा रहा है, ये ब्रिज से इधर से जा रहा है, तो ऐसा भी हो सकता है इतना पतला ब्रिज है कि एक जन उधर गिर सकता है, तो यहाँ पर क्या हुआ, ऑकर आया। अगर हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में बोले तो यहाँ पर क्या होगा, आउटपुट हमारा गलत आएगा, ओके। ये मैं आपको डेली लाइफ एग्जाम से बता रहा हूँ, लेकिन आप ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर आउटपुट आपको गलत आए, एक जन यहाँ से गिर सकता है, तो इसको हम लोग रेस कंडीशन बोलते हैं, ये सब ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम होती है, इसीलिए deadlock ऑकर इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर एक बार में एक ही कार जा सकता है, ओके। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन के लोग फॉलो कर रहे हैं, एक बार में एक ही जा रहा है, ये भी ये जा रहा है तब ये पीछे जाएगा, अगर ये जाएगा तो इसको पीछे जाना पड़ेगा। तो यही बात हो गई, यहाँ पर म्यूचुअल एक्सक्लूजन फॉलो हो रहा है। तो इसीलिए हमारा पहला जो था वो है हमारा म्यूचुअल एक्सक्लूजन। इसके अंदर मैंने कुछ लिखा, देखे म्यूचुअल एक्सक्लूजन का मतलब होता है not shareable, मतलब जो हमारा रिसोर्स है, resource is not shareable, okay. मतलब उसको रिसोर्स को आप दो प्रोसेस मिलके बांट नहीं कर सकते, एक बार में एक ही यूज़ करेगा, उसका टाइम हो जाएगा तब दूसरा आएगा, ओके। अब हमारा आता है सेकंड जो हमने लिखा है, सॉरी यहाँ पर और भी कुछ लिखा है मैंने, देखिए एक सिंगल प्रोसेस एक रिसोर्स को यूज़ करेगा, only one process use resource at a time, okay. तो यही होता है हमारा ओवरऑल म्यूचुअल एक्सक्लूजन। होप आपको समझ में आया होगा। म्यूचुअल एक्सक्लूजन का सिंपल मतलब होता है एक रिसोर्स को एक ही प्रोसेस यूज़ करेगा एट ए टाइम, और वही प्रिंसिपल को यूज़ करते हैं तभी हमारा deadlock कंडीशन अराइज होता है। अगर इसको फॉलो नहीं करेंगे तो deadlock भी ऑकर नहीं होगा। सेकंड हमारा आता है hold and wait. Hold and wait भी बहुत ही अच्छा पॉइंट है। यहाँ पर देखिए, जैसा कि मैंने आपको deadlock में बताया था, मैंने आपको पूरा यहाँ पर बताया था, ये प्रिंटर और स्कैनर का एग्जाम्पल मैंने लिया था। एक प्रोसेस है, ओके, आप देख सकते हैं एक प्रोसेस है, वो रिक्वेस्ट कर रहा है प्रिंटर, सॉरी यहाँ पर देखिए ये जो हमारा स्कैनर है ये एलोकेटेड है किसको, P1 को, और ये जो हमारा प्रिंटर है वो एलोकेटेड है किसको, P2 को, ओके। ये किसको एलोकेटेड है, ये हमारा स्कैनर एलोकेटेड है इस P1 को, और ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि मेरे को प्रिंटर चाहिए, और ये इस हमारा P2 जो बोल रहा है वो बोल रहा है कि मेरे को स्कैनर दे दो। इसके पास प्रिंटर रखा हुआ है और ये रिक्वेस्ट कर रहा है स्कैनर के लिए, इसके पास क्या है, इसके पास स्कैनर है, लेकिन ये रिक्वेस्ट कर रहा है प्रिंटर के लिए। तो ये बोल रहा है P2 भाई पहले तुम छोड़ो तब मैं यहाँ पर तुमको क्या दूंगा, यहाँ पर मैं तुमको प्रिंटर दूंगा। ये बोल रहा है भाई पहले तुम तुम मेरे को स्कैनर दो तब मैं तुमको यहाँ पर से हमारा, सॉरी ये बोल रहा है कि मेरे को पहले तुम यहाँ पर प्रिंटर दो तब मैं तुमको यहाँ पर से स्कैनर दूंगा। ये लोग आपस में ऐसा कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ हमारा, यहाँ पर होल्ड एंड वेट हुआ, मतलब ये जो हमारा P1 है ये ऑलरेडी होल्ड कर कर रखा है स्कैनर को, और ये जो हमारा P2 है ये ऑलरेडी होल्ड कर कर रखा है प्रिंटर को। एक दूसरे को ये नहीं दे रहे हैं, एक दूसरे को होल्ड करके रखे हैं और दूसरे के रिसोर्स के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई तुम मुझे ये दे दो। तो इसी को हम लोग बोलते हैं होल्ड एंड वेट। अगर होल्ड एंड वेट नहीं हुआ तो यहाँ पर हमारा राइज नहीं होगा deadlock. थोड़ा और आपको अच्छे से समझाता हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए एक हमारा रिसोर्स है R1 जो कि एलोकेटेड है किसको, P1 को। एक हमारा रिसोर्स है R2 जो कि एलोकेटेड है किसको, P2 को। और ये जो हमारा P1 है वो रिक्वेस्ट कर रहा है R2 के लिए, और जो हमारा P2 है वो रिक्वेस्ट कर रहा है R1 के लिए, और इसके पास ऑलरेडी R2 रखा हुआ। मान लीजिए अगर हमारा जो P2 process है इसको एलोकेटेड नहीं हुआ R1, मतलब यहाँ पर क्या हुआ, ये किसी को होल्ड करके नहीं रखा, मतलब समझ लीजिए ऐसा है ये यहाँ पास P2 allocated नहीं है R2, okay. तो यहाँ पर क्या होगा, आराम से P1 क्या करेगा, इसके पास ऑलरेडी एलोकेटेड है R1, ये रिक्वेस्ट, इसको रिक्वेस्ट करने की जरूरत ही नहीं होगी, ये कोई इसको होल्ड करके नहीं रखा तो ये आराम से उसको एक्सेस कर लेगा, इसको रिलीज करेगा, इसको एक्सेस कर लेगा, ओके। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर होल्ड एंड वेट होना जरूरी है। अगर एक प्रोसेस एक रिसोर्स को होल्ड कर कर रखा है तभी वहां पर हमारा क्या होगा, deadlock ऑकर होगा। होल्ड किया है और वो यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहा है दूसरे रिसोर्स के लिए, ओके, दूसरे रिसोर्स के लिए रिक्वेस्ट कर रहा है, वो रिसोर्स ऑलरेडी किसी प्रोसेस के एलोकेटेड है तो वो वहाँ पर वो क्या करेगा, वेट करेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा होल्ड एंड वेट। पहले वो क्या करेगा, एक रिसोर्स को एक्सेस कर लिया है, एलोकेट हो गया है, तो यहाँ पर क्या किया, इसको होल्ड कर कर रखा है, इसको होल्ड करके रखा है और यहाँ पर ये R1 के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो यही होता है हमारा ओवरऑल होल्ड एंड वेट। हो आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर देखिए मैंने कुछ लिखा है यहाँ पर, holding one resource and waiting for another which is currently being held by other process. जो मैंने आपको बोला वही चीज मैंने यहाँ पर आपको बताया, ओके। यहाँ पर मैंने आपको किससे बताया, यहाँ पर आपको मैंने इस एग्जांपल से भी एकदम अच्छे से यहाँ पर बताया कि प्रिंटर किसको एलोकेटेड है हमारा P2 को, और स्कैनर किसको एलोकेटेड है हमारा P1 को, ओके। और ये रिक्वेस्ट कर रहा है हमारा किसके लिए, ये हमारा रिक्वेस्ट कर रहा है हमारा स्कैनर के लिए, ओके, और ये हमारा रिक्वेस्ट कर रहा है प्रिंटर के लिए। तो यहाँ सॉरी ये हमारा रिक्वेस्ट कर रहा है स्कैनर के लिए और ये हमारा रिक्वेस्ट कर रहा है प्रिंटर के लिए। तो यहाँ बस क्या हो, लोग आपस में एक दूसरे को होल्ड कर कर रखें और दूसरे के चीज़ के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, दूसरे रिसोर्स के लिए। तो यहाँ बस क्या हमारा हो रहा है, deadlock यहाँ पर ऑकर हो रहा है। तो यही सिंपल सा हमारा होल्ड एंड वेट का सम वो था, ओके। अब यहाँ पर देखिए हमारा जो थर्ड आता है वो हमारा आता है नो प्रिम्पशन। नो प्रिम्पशन भी बहुत ही गजब का टॉप वो है। देखिए ये इस कंडीशन में क्या होता है, आपने जैसे लास्ट टॉप यूनिट्स वगैरह में पढ़ा होगा नो प्रिम्पशन होता है, मतलब नो प्रिम्पशन का पहले आपको मतलब समझाता हूँ, प्रिम्पशन का पहले आपको मतलब समझाता हूँ। प्रिम्पशन का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए एक प्रोसेस को CPU allocated है, ओके, वो CPU को यूज़ कर रहा है, वो तब तक उसको वेट करे, मतलब तब तक उसको यूज़ करेगा जब तक उसका टाइम क्वांटम कंप्लीट नहीं होता, ओके।
तब तक उसको वेट करेगा। कोई उसको निकाल नहीं सकता, उसको ज़बरदस्ती कोई दूसरा तीसरा प्रोसेस आके नहीं बोल सकता भाई चल तू निकल मैं अब यूज़ करूँगा, ऐसे उसको प्रिम्प्ट नहीं कर सकता। ओके, जब उसका मन रहेगा, मतलब मन नहीं, जब उसका टाइम क्वांटम कंप्लीट होगा तब वहाँ से वो निकलेगा। ओके, उसको कोई वहाँ से फोर्सफुली नहीं कर सकता। तो यही हमारा होता है हमारा थर्ड कंडीशन, जो कि है नो प्रिम्पशन। नो प्रिम्पशन का मतलब यहाँ पर प्रिम्पशन अलाउ नहीं होगा। मतलब मान लीजिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं P1 ने किसको, P1 जो है R1 allocated है, P1 को R1 allocated है। ओके, ये आराम से इसको यूज़ कर रहा है, ऐसा ना हो कि P2 आएगा बोलेगा चल भाई तेरा काम हो गया अब तो निकल मैं यूज़ करूंगा R1 को, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर कोई ज़बरदस्ती नहीं करेगा। ओके, इसका जब मन होगा ये इसको जो रिलीज़ करेगा फिर नेक्स्ट को देगा। ऐसा ना करेगा कि दूसरा आया इसको मार पीट के बोला नहीं भाई चल तू निकल अब मैं इसको यूज़ करूँगा, ऐसा कंडीशन नहीं होगा। प्रिम्पशन अलाउ नहीं है यहाँ पर। ओके, ये यहाँ पर इसको इसका जब तक काम नहीं होता ये इसको रिलीज़ नहीं करेगा तब अगले को देगा। ओके, यहाँ पर ये होना चाहिए ना कि कोई आके उसको निकाल दिया, छीना झपटी किया, बोला हटो तुम अब मैं यूज़ करूँगा, ऐसा नहीं होगा। तो यही है नो प्रिम्पशन। अगर नो प्रिम्पशन होगा तभी यहाँ पर सॉरी deadlock ऑकर होगा। अगर प्रिम्पशन अलाउ कर दे तो क्या ही होगा deadlock. मान लीजिए P1 को P1 R1 जो एलोकेटेड है P1 को, P2 आया, चलो बोला हो गया भाई अब तुम्हारा काम हो गया, तुम हटो मैं यूज़ करूँगा, तो यहाँ पर deadlock ही नहीं होगा। ये जो इसको जो चाहिए वो आएगा, उससे प्रिम्प्ट करेगा और लेके यूज़ कर लेगा। तो यहाँ पर ये क्या हुआ, हमारा प्रिम्पशन यहाँ पर अलाउ नहीं करना है, यही तभी हमारा deadlock ऑकर होगा। ओके, यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, no one can remove the resource forcefully, it can be release only by the process holding it. मतलब P1 का जब भी मन होगा इसका काम हो जाएगा, P1 का जब भी काम हो जाएगा ये इसको रिलीज कर देगा, फिर दूसरा आके उसको एलोकेट करेगा, ना कि ऐसा ना हो कि कोई आके उसको थर्ड पर्सन आके उसको निकाल रहा है। It can be release only by process holding it after the process has completed its task. Okay, जो जो मैंने आपको बोला वही चीज़ यहाँ पर हमने लिखा है। अब आता है हमारा लास्ट कंडीशन जो कि हमारा सर्कुलर वेट। सर्कुलर वेट देखिए थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा सर्कुलर वेट में और होल्ड एंड वेट में, थोड़ा ये क्या है दोनों एक ही टाइप का मैं मानता हूँ। देखिए थोड़ा एक ही टाइप का आपको लगेगा। यहाँ पर देखिए हमारे पास मान लीजिए एक प्रोसेस है ए, एक प्रोसेस है बी, एक प्रोसेस है सी और एक प्रोसेस है डी। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास चार प्रोसेस है। ओके, तो यहाँ पर देखिए मैंने ये लिया, ये क्या किया हूँ मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले यहाँ पर देखिए each process must be waiting for resource which is being held by other process, मतलब अनदर प्रोसेस। जैसे कि हमने यहाँ पर देखा ये जो प्रोसेस है इसको एलोकेटेड R1, लेकिन ये वेट कर रहा है किसके लिए, R2 के लिए। ये प्रोसेस जो है इसको एलोकेटेड R2, लेकिन ये वेट कर रहा है R1 के लिए। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर सर्कुलर हो रहा है। देखिए एक सर्कुलर रिंग टाइप का यहाँ पर फॉर्म हुआ है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं ये कंडीशन सर्कुलर वेट। यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए एक प्रोसेस है ए जो कि किसी रिसोर्स को एलोकेट किया, मतलब एक जो हमारा जो प्रोसेस है ए वो किसी रिसोर्स को एक्सेस करना चाहता है जो कि हमारा डी और बी को भी नीड है। एक प्रोसेस है डी जो एक रिसोर्स को यूज़ करना चाहता है जो कि नीड है ए और सी को भी। एक प्रोसेस हमारा बी, वो कोई रिसोर्स को एक्सेस करना चाहता है जो कि ऑलरेडी यहाँ पर नीड कर रहे हैं, मतलब जिसको ऑलरेडी चाहिए, ए और सी को भी वही चीज़ चाहिए। एक हमारा प्रोसेस है सी, वो किसी रिसोर्स को एक्सेस करना चाहता है लेकिन उस रिसोर्स को डी और बी भी एक्सेस करना चाहता है। तो यहाँ पर देखिए ये लोग क्या है, आपस में इंटर रिलेटेड है, मतलब जो डी को चाहिए वो हमारा ए और सी को भी चाहिए, जो बी को चाहिए वो हमारा सी और ए को भी चाहिए, जो ए को चाहिए वो डी और बी को चाहिए, जो सी को चाहिए वो बी और डी को चाहिए। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक रिंग टाइप का फॉर्म हो रहा है, जो इसको चाहिए वो इसको भी चाहिए, जो इसको चाहिए वो इसको भी चाहिए, जो इसको भी चाहिए वो इसको भी चाहिए। तो यहाँ बस क्या हुआ, ये पूरा हमारा एक रिंग सर्कुलर वेट यहाँ पर हो रहा है, मतलब ये वेट करेगा इसके लिए, ये वेट करेगा इसके लिए, ऐसा हो रहा है। ओके, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको सर्कुलर वेट को थोड़ा इस एग्जाम्पल से भी बता देता हूँ। जैसा कि हमने यहाँ पर देखा सर्कुलर वेट मतलब जितने भी इस एक मतलब एक साइकिल फॉर्म होगा, जैसा मैंने आपको बोला। ओके, यहाँ पर देखिए जो P1 है वो किसके लिए रिक्वेस्ट कर रहा है, ये P1 जो है प्रिंटर के लिए रिक्वेस्ट कर रहा है, ये जो P2 है वो स्कैनर के लिए यूज कर रहा है। मतलब जो रिसोर्स P1 allocate किया हुआ है, मतलब जिसको P1 के पास ऑलरेडी है, उसको कौन रिक्वेस्ट कर रहा है, दूसरा प्रोसेस। और ये जो प्रोसेस जिसको जिस रिसोर्स को एलोकेट किया हुआ है, मतलब जिसको लिया हुआ है, उसको कौन रिक्वेस्ट कर रहा है, P1 कर रहा है। तो ये क्या साइक्लिक फॉर्म में हो रहा है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं सर्कुलर वेट। ऑलराइट, तो यहाँ पर देखिए यही था हमारा चार कंडीशन। अगर ये चार कंडीशन फॉलो होते हैं इसका मतलब क्या, deadlock यहाँ पर ऑकर होगा। बस देखिए बहुत सारे मेथड से हम लोग deadlock को अवॉइड कर सकते हैं, वो मेथड मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगा। 4 से 5 मेथड है, उन 4-5 मेथड के यूज से आप deadlock को अवॉइड कर सकते हैं। ओके, तो वो सब हम लोग आगे के वीडियोस में देखेंगे। अगर आपको वो सब वीडियो चाहिए तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक अच्छे वे में आपको मैं बताऊंगा, एक ईजी लैंग्वेज में बताऊंगा, ताकि आप एग्जाम में भी लिख सके या किसी को एक्सप्लेन भी कर सके। ओके, तो यही था आज के वीडियो में। होप आपको वीडियो समझ में आएगा। मैंने एकदम ब्रीफ में बताया विद प्रॉपर नोट्स। आपको ये सब नोट्स चाहिए तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आपको वहाँ पर मिल जाएगा गूगल ड्राइव का लिंक, वहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको और भी ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड वीडियो चाहिए, C++, Python, और आपको और भी वीडियोस चाहिए, coding ट्यूटोरियल्स वगैरह हो गए और हमारे कॉलेज के ब्लॉग्स, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए। So thank you for watching the video, have a nice day, bye bye.
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time, that is not a